वेलकम टू जे एक्लाशिज निरट मैं हूँ पिंकलत यागी और मैं पढ़ा रहा हूँ आपको EDDE Second इसका नाम है Electrical Design, Drawing and Estimating Second इसके syllabus के बारे में डिस्क्स करते हैं इसमें किस-किस content को हम पढ़ाएंगे वो डिस्क्स करेंगे और subject के किस point की क्या practical importance है इसके बारे में डिस्क्स करते हैं जैसा कि सबसे पहला point है कि contactor control circuit तो इसके अंदर में डिस्क्स रहेंगे कि contactor क्या है बहला point यह डिस्क्स रहेंगे कि contactor क्या है contactor क्या है part of contactor control automatic control system automatic control system system और start जो हमारा सबसे बहला topic है contactor control circuit संपर्ग नियंतर परिपत के अंदर जो हमें study करेंगे वो यह करेंगे कि भी contactor क्या है contactor का use क्या है part कौन-कौन से contactor के या दूसरा है control circuit के संपर्ट को किस्वकार से automatic control कर सकते हैं और एक इसमें topic और है इसका नाम है starter starter दो प्रकार के हमें से पढ़ेंगे direct online starter दूसरा star delta starter तो हम जो पहला हमाया chapter है contact control circuit में study करेंगे यह point हम study करें contactor क्या है part of contactor क्या है automatic control circuit क्या है उसके बाद starter दो प्रकार के है direct online starter or star delta starter जो अमरे next topic है जो बड़ा important topic है electrical engineering में जिसका नाम है arthing भूव संपरकन arthing के अंदर सच पहले arthing क्या है अर्थिंग यह एक्जाम point of use अभी tactical point of use बहुत important topic है arthing इसके study करें arthing क्या है arthing की आफस्ट्टा क्या है निकिए need of arthing arthing क्यों आफस सके क्यों करें यह इसके अंदर study करेंगे need of arthing उसके बाद advantage of arthing क्या है गर्राइडवांटे अफसी तरी क्यों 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 वाइडवांटेजे अफसम्ग of arthing क्यों क्यों जों गय में study क्व इसके आफस्टिंग यह दिम अफस वा güne है और कई बाझ को कूछ लेता है कि पॉइंट कूङ टू बई की विनदुवत किया जाता है ciao में अर्थ kidding किने टाइट पर टिंग है कोंसे आखटिंग कहां हम प्रीजिक करेंगे इस हे चाप्टर के अर्थेफर के आथा हम वनगाई दिसकस करेंगे प्रिकास प्रणादी का आड़िक इसके अंदर मालिया किसी भी डोमेस्टिक वायरिंग में इंडोर या पार वायरिंग के अंदर जो हम प्रिकास की वैस्ट है इसके अंदर एक हमें बल्क प्रियोग करना है तो इनका अर्णिमेंट किस प्रकास कहां बल्क का प्रियोग कर आगी में स्विच बोड है किस प्रकास पहुंचनी है कैसे उसका सिंगल डागराम तयार करते हैं वह सब इस चेप्टर के अंदर आपको पढ़ाय जाएगा कि सिस् सिस्टम में लगा सकते हैं उसका योजना प्लान उसका डागराम तयार करना यह सब चीज़ें आपको इस चेप्टर के अंदर सिखाए जाएगे होर चेप्टर है बड़ा इंपोर्टन चेप्टर है बोड के देश्टी से इस्टिमेशन एंड पोस्टिंग ओफ इंटर्नल वायरी यानि कि जो घरेलू माले को एक घर दिया हुआ है यह को कमरा दिया हुआ है इसके अंदर हमें एक बर्भ एक लाइट और एक फैन का प्रि हम पहले पिता चुके हैं आप स्षमेशन के शूडेंट हैं आप इंजिनियर हैं इंजिर बनने वाले हैं तो क्या है की कारिय सो कुछू कर्ने से पहले ही उस पॉट्ट की सिप्धिशों स्टिंग बना देना कि इस सुडेट को बनाने में इतना क्रचा आएगा यही करने से पहले उसका खर्चा पता देना इस्टीमेटिंग कोस्टिंग ओफ इंटरल वारी कहलाता है कैसे वारी की जाती है किन-किन बिंदू को ध्यार में रखा जाता है कैसे उसका लोड निकालते हैं कहां किस बिंदू का चैन करेंगे स्विच बोड कहां लगाएंगे डिस्टिबूशन बोड कहां लगाएंगे बनब कहां लगाएंगे ट्यूबलेट कहां लगाएंगे फैन कहां लगाएंगे उसमें कितना साइज कंडेक्टर साइज क्या होगा कंडेक्टर की लंबाई क्या होगी यह सारे डिसकस इस्टिमेट विस्तार से जेवी क्लाश्ट में वन बाई वन आपके साथ किये जाएगे उसके बाद नेस्ट टोपिक है एस्टिमेशन ओपार वारी जैसे मैंने अभी आपको बता आप इंटर वारिंग के अंदर जो भी डोमेस्टिक हमारे घरों के अंदर कि क्या वारी कहा लगाना है यह सब दिन्दों को लगाने से पहले ही उसकी लागत उसकी कोस्टिंग बता देना इस्टिमेटेंग ऑफ कोस्टिंग इंटल वारिंग कहलाता है सेम यही कारिया है सोकिट लाइट फैंस सर्किट के लिए करते हुए किसी मोटर जन्नेटर यह ट्रांसफोर्मर के लिए किया जाएगा तो वही करने से पहले ही सामने वाले को बता देना कि मशीन को सैट अप करने में इतना खर्चा आएगा वह इस्टिमेटिंग और कोस्टिंग और पावर वायरिंग कहला है नेस्ट टोपिक है इस्टिमेशन ओवर हैड लाइन जैसा कि आप सेकिंडर में एक सब्जेक्ट टीडीपी पढ़ चुके हैं उसके अंदर आपने पढ़ा है कि जन्रेशन होता है फिर ट्रांस्मीशन होता है फिर दिस्टिविशन होता है उसके बाद यूटलाइज़शन ह इसी की गौल तैप टीडीटीबिशन ऒवेवर के दौर्चिक के दव यानकि वाइर के माध्रम से सपोर्ट के माध्रम से हम किसी जिसमाले यह सपोर्ट लगे हुए आपने देखा होगा हम ध्यात में खंबे लगे हुए खंबो के माध्यम से हम अपनी पावर को ट्रांस्मेट कर रहे हैं तो उसके अंदर कौन-कौन से एक्ट्यूपमेंट की हमें आवसकता होगी सपोर्ट कौन-कौन से प्रकार के होंगे किस सपोर्ट को कहां यूज करेंगे कंड़क्टर कौन-कौन से प्रकार के होंगे किस कंड़क्टर कहां पर यूज करेंगे और यदि कोई लाइन हमें खीचनी है तो लाइन को खीचने से पहले ही उस लाइन की लादत कोस्तिंग बता देंगे, इस line को खेचने में इतना खच्चा आएगा, जै वो underground line हो, या overhead line हो, यदि line overhead, supports तो ओपर जा रही है, supports की पृफ़ी के उपर जा रही है, तो overhead line है, यदि ground के अंदर से line जा रही है, तो वही line, underground line कहलाती है. है मेरान कि षो।ạ इशा चैप्टर के अंदर हम दोने ॉनों का इस्टिमेर्टिंग कोष्टिंग करेंगे पहले प्ता चुका हूँ करने से पहले हुआ की लागत बता देना कि कोश्टिम कहला comments के अंदर इसकी सर्विस करस्थ के अंदर या दि हम בnes को अपनी पास अपनी लाइन से अपनी लक्टिव पाव से कनेक्शन देना है तो कस्टुमर के भवन के आधार पर किस प्रकार का कनेक्शन किस कस्टुमर को दिया जाएगा और उसमें कितना खर्चा आएगा यह सब हम पढ़ेंगे स्टुमर के इस्टिमेटिंगैं कोश्टिंग ओफ सर्विस कनेक्शन के अंतरकत लास्ट है इस्टिमेशन को समोल सब़िस्टेशन जैसेगे पहले बता चुक這邊 आछा हूं कि इलेक्टिकल के 4 स्टैप है पहला है generation, transmission, distribution और utilization जो generation के बाद हम electrical power को point to point पर एक सभिस्टेशन के माध्यम से धीरे-धीरे step up या step down करते हुए उकसे customer तक पचाते हैं सभिस्टेशन का होता है इस सभिस्टेशन तीन प्रकार के होते हैं small, medium या large सभिस्टेशन लेकिन आपको जो केकल इस्टीमेटिंग पढ़ाई जाएगी वो small सभिस्टेशन की पढ़ाई जाएगी कि किसी को कोई भी सभिस्टेशन लगाना है मालिया 33 kv by 11 kv का को सभिस्टेशन के इस चेप्टर मा करेंगे के इस्टीमेशन ओफ कोस्टिंग ओप इस्वोल सभिस्टेशन आप हमारे साथ जुड़े रहिए देखते रहिए जैई क्लासिज मेरत आपको इड़ी शेकिंड में सभी लेक्चर वन बाई वन एच्छ एच्छा कंटेंट आपको मिलेगा थेंक्यू सो मच